नमस्कार, Competition Community के इस फास्ट ट्रैक रिवीजन course में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है पुखराज गिरी और इस एफटीआर सेशन में मैं डील कर रहा हूं छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन सब्जेक्ट में। आपको यह भी बता दूं कि एफटीआर के अपने इस वीडियो में संभाग परिचय में से मैं लेके आया हूं कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न दुर्ग संभाग में से। लेकिन इस एफटीआर सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप सभी के लिए एक अनाउंसमेंट है। अनाउंसमेंट यह है कि हम Competition Community की तरफ से करा रहे हैं हर एक रविवार को 11 बजे ऑनलाइन टेस्ट, और इस टेस्ट में शामिल होने के लिए आप सभी को क्या करना है, तो शुक्रवार की रात्रि तक आप सभी को करा लेना है हमारे वेबसाइट पे रजिस्टर, ताकि संडे को सुबह 11 बजे होने वाले इस ऑनलाइन टेस्ट में आप सभी हो सकें शामिल। तो यह हो गया अनाउंसमेंट। अब हम आ जाते हैं किस पे, तो प्रश्नों पे। तो देखिए, यह रहा हमारा आज का पहला प्रश्न। कहां के प्रसिद्ध शैल चित्र में गधे की सवारी करता हुआ एक चीनी व्यक्ति दर्शाया गया है? अब देखिए, छत्तीसगढ़ अंचल में आपने अनेक जगहों से शैल चित्रों के बारे में पढ़ा होगा, लेकिन अगर विशिष्ट रूप से बात करें तो आपको चार स्थलों को ध्यान रखना है। तो चार में से पहला है इस रायगढ़ जिले में। जगह का क्या नाम है, तो नाम है सिंघनपुर। अब इस सिंघनपुर की गुफा में से वैसे तो अनेक शैलचित्र प्राप्त हुए हैं, लेकिन जो विशिष्ट है वह है एक जलपरी की। किसकी? एक जलपरी की। दूसरा भी इस रायगढ़ जिले में, नाम है क्या, तो नाम है कबरा पहाड़। और इस कबरा पहाड़ से एक छिपकली के शैलचित्र की प्राप्ति हुई है। किस रंग से, तो ध्यान रखना, रंग वैसे तो गेरू है, बहुत जगह आपको लाल भी लिखा मिल जाएगा। तो पहला सिंघनपुर, दूसरा कबरा पहाड़। तीसरा है इस कांकेर जिले में, नाम है क्या, तो नाम है गोटी टोला। और इस गोटी टोला से जो शैल चित्र मिले हैं वह है एक यूएफओ, अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट के, और एक है एलियन के। तो सिंघनपुर, जलपरी, कबरा, पहाड़ तो है क्या, तो छिपकली। रंग कैसा है, तो गेरू लाल भी लिखा मिल जाएगा आपको। दूसरा मैंने बताया क्या है, तो नाम है गोटी टोला। ठीक है, फिर से लिख देता हूं, यहां पे नहीं समझ में आ रहा होगा तो गोटी टोला लिखा है मैंने, गोटी टोला, और यहां से यूएफओ और एलियन। इसके बाद चौथा है चितवा डोंगरी। सबसे पहले आपको बता दूं यह चितवा डोंगरी कहां है, तो आप सभी ने अभी तक पढ़ा होगा कि यह छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव जिले में है। लेकिन ध्यान रखना, अगर मैं बात करूं जनसंपर्क विभाग के द्वारा प्रकाशित साक्ष्यों के आधार पर, तो ध्यान रखना यह है छत्तीसगढ़ का बालोद जिला। अब इस बालोद जिले में एक जलाशय आप सभी जानते होंगे, नाम है क्या, तो नाम है गोंदली जलाशय। और इसी गोंदली जलाशय के ठीक पश्चिम की ओर एक ग्राम है, नाम है सहगांव। क्या नाम है, तो नाम है सहगांव। और इसी गोंदली जलाशय के पश्चिम से ठीक लगा इसी सहगांव ग्राम के बाउंड्रीज के अंदर आता है हमारा चितवा डोंगरी। फिर से बता दूं, सब राजनांदगांव पढ़े होगे, जानते होगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब आप जनसंपर्क विभाग के उस प्रकाशन के बारे में पढ़ेंगे तब उसमें इस चितवा डोंगरी जो है इसका पता बताया गया है, ग्राम का नाम है सहगांव। ठीक है, तो क्लियर हो गया चितवा डोंगरी कहां पर, तो बालोद जिला में लेना है। अब वापस आ जाते हैं, तो चितवा डोंगरी से कैसे शैल चित्र मिले हैं, तो पहला तो है गधे की सवारी करता एक चीनी आकृति, और दूसरा है किसकी, तो ध्यान रखना एक ड्रैगन की। समझ में आया? तो चार विशेष ध्यान रखना, सिंघनपुर से जलपरी, कबरा पहाड़ से क्या बताया तो छिपकली, गोटी टोला से बताया यूएफओ और एलियन, और चितवा डोंगरी से क्या बताया तो गधे की सवारी करता एक चीनी आकृति और दूसरा ड्रैगन। अब प्रश्न पर वापस आते हैं, क्या लिखा है? कहां से प्रसिद्ध शैल चित्र में गधे की सवारी करता हुआ एक चीनी व्यक्ति दर्शाया गया है? तो क्या बताया मैंने अभी, कहां पर बताया गया है? तो चितवा डोंगरी के शैल चित्रों में ऐसा दर्शाया गया है। और चूंकि चितवा डोंगरी ऑप्शन ए में दिया है, इसलिए इस पहले प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए। तो यह हो गया हमारा पहला प्रश्न। अब हम आ जाते हैं अपने दूसरे प्रश्न पे। श्री उवासगरम पार्श्व तीर्थ डैश जिले में स्थित है। तो देखिए यह मैप किसका है? तो दुर्ग संभाग का। यह जिला है कबीरधाम, उसके बाद राजनांदगांव, उसके बाद है बेमेतरा, फिर है दुर्ग और फिर है बालोद जिला। अब मैंने एक नदी बताई थी आपको, नाम था क्या? तो नाम था शिवनाथ नदी। क्या नाम है इस नदी का? शिवनाथ। अब इसी शिवनाथ नदी के तट पर किस जिले में? दुर्ग जिले में, ध्यान रखना, एक स्थल है जिसका नाम है क्या? नगपुरा। क्या नाम है? नगपुरा। अब इस नगपुरा में क्या है? तो ध्यान रखना, तेईसवें जैन तीर्थंकर पार्श्वनाथ जी का मंदिर है। किसका मंदिर है? तो ध्यान रखना, तेईसवें जैन तीर्थंकर श्री पार्श्वनाथ जी का मंदिर है। और इसी दुर्ग जिले के नगपुरा जो कि स्थित है शिवनाथ नदी के तट पर, इसी को कहा जाता है उवासगरम पार्श्व तीर्थ। तो प्रश्न पे वापस आए, श्री उवासगरम पार्श्व तीर्थ सबसे पहले किसे कहते हैं? तो ध्यान रखना नगपुरा को कहते हैं। अगर पूछे किस नदी के तट पर है तो ध्यान रखना कौन सी नदी है, तो शिवनाथ नदी है। और तीसरी बात, किस जिले में है पूछा, तो हमने देखा किस जिले में है, तो दुर्ग जिले में है। दुर्ग जिला ऑप्शन सी में दिया है, इसलिए ऑप्शन सी इस दूसरे प्रश्न का सही उत्तर है। तो यह हो गया हमारा दूसरा प्रश्न। अब अगला है हमारा तीसरा प्रश्न, जिसमें सही मिलान करना है, जहां एक ओर बांध है और दूसरी ओर है नदियां।
बांध कौन कौन से? तो गोंदली, फिर है सरोधा, फिर है मनोहर सागर और उसके बाद है खपरी। तो ध्यान रखना, सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बालोद जिले से। इस बालोद जिले में तांदुला की एक सहायक नदी है, नाम है जोहार। क्या नाम है? जोहार, कहीं पे जूहार भी लिखा होगा। इस नदी पर एक परियोजना नाम है क्या? तो नाम है गोंदली। इसके बाद इस दुर्ग जिले में नदी है शिवनाथ और इस शिवनाथ नदी पर एक परियोजना नाम है क्या? खपरी। उसके बाद यह है जिला कबीरधाम। कबीरधाम में सकरी नदी पर एक परियोजना नाम है क्या? तो नाम है सरोधा। और इस राजनांदगांव जिले में बाघ नदी, इस बाघ नदी पर एक परियोजना नाम है मनोहर सागर। और यह जो परियोजना है, ध्यान रखना, इसका 80 परसेंट भाग वैसे तो छत्तीसगढ़ में स्थित है, लेकिन इसका 20 प्रतिशत भाग कहाँ है? तो महाराष्ट्र में। एक और बात बता दूं, इस परियोजना का जल अभी छत्तीसगढ़ इस्तेमाल नहीं कर रहा। तो हमने क्या देखा? हमने देखा बालोद जिले में जोहार नदी पर है गोंदली परियोजना, दुर्ग जिले में शिवनाथ नदी पर खपरी। हमने देखा कबीरधाम जिले पर सरोधा है किस नदी पर? तो नदी का नाम है सकरी। और इस राजनांदगांव जिले में नदी है बाघ, परियोजना है मनोहर सागर। प्रश्न पर वापस आए तो इस गोंदली का मिलान हो सकता है जोहार से, सरोधा का मिलान सकरी से, मनोहर सागर का मिलान बाघ से और खपरी का मिलान हो सकता है शिवनाथ से। अब पेयरिंग कर दें तो क्या बना? ए टू, फिर बना बी थ्री, उसके बाद क्या बना? तो बना सी वन और बना डी फोर। तो A two, B three, C one और डी फोर। अब इसको ऑप्शन से मिला लें तो देखें ऑप्शन नंबर बी पे ही दिया है A two, B three, C one और डी फोर, और इसीलिए ऑप्शन बी जो है यह सही उत्तर होगा हमारे तीसरे प्रश्न का। तो यह था हमारा तीसरा प्रश्न। अब आ जाते हैं चौथे प्रश्न पे। चौथे प्रश्न में भी क्या करना है? तो सही मिलान, लेकिन इस बार एक और नदियां हैं तो दूसरी ओर हैं उद्गम स्थल। एक और बात बता दूं, नदियां कौन कौन सी? तो है हाफ, फिर है कोटरी, फिर है शिवनाथ और है खरखरा नदी। तो मैप पे अगर देखें तो सबसे पहले ध्यान रखना यह है हमारी कौन सी नदी, तो नदी का नाम है शिवनाथ। अब शिवनाथ नदी के उद्गम के संदर्भ में वैसे तो बहुत सारा है कंफ्यूजन, लेकिन आपको मैं बता दूं, आप लोग इसका उद्गम जो है पाना बरस याद रखना, पीएससी ने आंसर लिया है इसलिए पाना बरस ही ध्यान रखना। फिर आधा कंट्रोवर्सी चलता है कि महाराष्ट्र में है, कहाँ है, यहाँ है, हमको उतना ध्यान देने की जरूरत नहीं है। पीएससी के दृष्टिकोण से पाना बरस ठीक है, इसी को याद रखेंगे। अब इस शिवनाथ की एक सहायक नदी क्या नाम है, तो नदी का नाम है हाफ नदी। कौन सी नदी? हाफ। और इस नदी का उद्गम कहां से है, तो ध्यान रखना कांदावनी। कहां पर है, तो कबीरधाम जिले में। एक और बात बता दूं, अब इसी शिवनाथ की एक सहायक नदी है, नाम है क्या, तो नाम है खरखरा। और यह जो खरखरा नदी है इसका उद्गम कहाँ है, तो डोंडी लोहारा। कहाँ है डोंडी लोहारा, तो है बालोद जिले में। इसके अलावा एक नदी और नाम है क्या, तो नाम है कोटरी नदी। और इस कोटरी नदी का उद्गम कहां से है, तो ध्यान रखना दुर्ग राजनांदगांव उच्च भूमि। और इसमें भी स्पेसिफिक अगर मैं बताऊं तो मोहला तहसील। कौन सा तहसील, तो मोहला तहसील कहां पर है, तो राजनांदगांव जिले में। तो हमने क्या देखा, शिवनाथ नदी का उद्गम पाना बरस, कोटरी का दुर्ग राजनांदगांव उच्च भूमि, खरखरा देखा डोंडी लोहारा, और कांदावनी देखा है हमने हाफ नदी का उद्गम। अब प्रश्न पर वापस आए तो हाफ देखा हमने कांदावनी, कोटरी का देखा दुर्ग राजनांदगांव उच्च भूमि, शिवनाथ का देखा पाना बरस, खरखरा का देखा डोंडी लोहारा। तो पेयरिंग करो तो क्या हो गया, तो हो गया A one B two C three और डी फोर। अब इसका मिलान करें ऑप्शंस में तो ऑप्शन ए में ही दिया है A one B two C three और डी फोर, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह है हमारे चौथे प्रश्न का सही उत्तर। चौथे प्रश्न के पश्चात अब आ जाते हैं अपने पांचवें प्रश्न पे। अब देखिए पांचवें प्रश्न में क्या करना है, तो निम्न में से कौन सा कथन सही है या बताना है। तो पहला कथन है भोरमदेव वन्यजीव अभ्यारण्य छत्तीसगढ़ का सबसे नया वन्यजीव अभ्यारण्य है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है इसकी स्थापना वर्ष 2001 में हुई थी। तीसरा स्टेटमेंट कहता है यह छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है। चौथा स्टेटमेंट कहता है यह एक टाइगर रिजर्व है।
तो देखिए, अगर भोरमदेव के संबंध में बात करें तो यह छत्तीसगढ़ का सबसे नया वन्यजीव अभ्यारण्य है, यह बात तो बिल्कुल सत्य है। 2001 में स्थापना हुई, यह बात भी बिल्कुल सत्य है। लेकिन छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कौन सा है? तो है तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य। और यह जो तमोर पिंगला वन्यजीव अभ्यारण्य है, इसका क्षेत्रफल है 608 वर्ग किलोमीटर। किस जिले में है? तो है सूरजपुर जिले में। तो इस हिसाब से देखा जाए तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है, पहला और दूसरा हम देख चुके हैं सही है। चौथा स्टेटमेंट, यह एक टाइगर रिजर्व है। तो छत्तीसगढ़ में बता दूं, टाइगर रिजर्व पहले तो है इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, उसके बाद है अचानक मार वन्यजीव अभ्यारण्य और उसके बाद है सीता नदी उदंती वन्यजीव अभ्यारण्य। तो इंद्रावती, अचानक मार और सीता नदी उदंती संयुक्त रूप से इन टाइगर रिजर्व्स में क्या कहीं इस भोरमदेव का नाम आया क्या? नहीं आया। मतलब यह चौथा स्टेटमेंट भी है गलत। हमें क्या बताना था? हमें बताना था कौन सा कथन सही है। तो हमने देखा कथन एक और दो सही है। तो ऑप्शन भी कोई ऐसा ही ढूंढना है जो कहे एक और दो दोनों सही, और ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन ए में जो कि कहता है एक और दो सही है, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह हमारे पांचवें प्रश्न का सही उत्तर है। पांचवें के बाद हम आ जाते हैं अपने छठवें प्रश्न पे। अब देखिए छठवां प्रश्न है, पाषाण घेरों की खोज कहां हुई है? अब वैसे तो पाषाण घेरों की खोज छत्तीसगढ़ में एक से अधिक जिलों में हुई है। चूंकि हम दुर्ग संभाग पढ़ रहे हैं इसलिए हम दुर्ग संभाग के परिप्रेक्ष्य में बात करते हैं। तो ध्यान रखना, इस दुर्ग संभाग में एक जिला है, नाम है बालोद। क्या नाम है? बालोद। अब इस बालोद जिले में सोरर, चिरचारी, करही, भदर, करका, भाठा और मुजगहन। कौन कौन सी जगह है? सोरर, चिरचारी, करही भदर, करका, भाठा और मुजगहन। तो ये सारे ऐसे लोकेशंस हैं जहां से हमें इस बालोद जिले में क्या देखने को मिले, तो पाषाण घेरे। तो प्रश्न पर वापस आते हैं। तो हमने क्या देखा? सोरर, चिरचारी, करही बदर, करका, भाठा और मुजगहन। क्या हमने खपरी देखा? खपरी नहीं देखा। तो सही उत्तर क्या होना चाहिए? तो ऐसा ऑप्शन जिसमें लिखा हो ए, बी, सी, डी और ई।
ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन ए जिसमें दिया है A B C D E, और इसीलिए ऑप्शन ए जो है यह हमारे छठवें प्रश्न का सही उत्तर। पाषाण घेरों के बारे में एक चीज आपको और बता दूं कि सबसे नवीन खोज इन पाषाण घेरों की कहां से हुई है, तो ध्यान रखना कि धमतरी जिले के गंगरेल से हुई है। समझ में आया? तो नवीनतम खोज इन पाषाण घेरों की कहां से हुई है, तो धमतरी जिले के गंगरेल से। और दुर्ग संभाग में कहां से प्राप्त होते हैं, तो ध्यान रखना बालोद जिले से। और बालोद जिले में कहां, तो हमने देखा सोरठ, चिरचारी, करही भदर, करका, भाठा और मुचका। तो यह हो गया हमारा छठवां प्रश्न। नेक्स्ट हम आ जाते हैं सातवें प्रश्न पे। हमें बताना है कि निम्न में से कौन सा कथन जो है वह गलत है। पहला कथन है बहादुर कलारिन की माची बालोद जिले में स्थित है। तो मैं आपको बता दूं बहादुर कलारिन की माची यह बालोद जिले के चिरचारी में स्थित है। पत्थरों से बना हुआ एक मंडप है यह। कैसा मंडप? तो कहा जाता है कि इसी बहादुर कलारिन की शादी हुई थी एक कलचुरी शासक से, उसी पत्थर के मंडप में, और यह वही मंडप है। इसका एक डिटेल्ड स्टोरी है जिसको मैं कभी किसी और वीडियो में आपसे शेयर करूंगा। इसके बाद दूसरा स्टेटमेंट कहता है राजा वीरसेन ने प्रसिद्ध मां बमलेश्वरी मंदिर का निर्माण कराया। तो बिल्कुल कराया था मां बमलेश्वरी मंदिर का निर्माण, और कहां पे कराया था? तो कराया था डोंगरगढ़ में। इसके बाद गौतीर्थ बानाबरद बालोद जिले में स्थित है। तो ध्यान रखना गौतीर्थ बानाबरद जो है यह असल में दुर्ग जिले में स्थित है, और बानाबरद के बारे में ध्यान रखना यह छत्तीसगढ़ की एकमात्र ऐसी जगह है जहां पर गौ माता का पिंडदान होता है। तो हमने देखा पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि गौतीर्थ बानाबरद बालोद में नहीं दुर्ग जिले में स्थित है। चौथा स्टेटमेंट कहता है तरीघाट खारून नदी के तट पर स्थित है। तो दुर्ग जिले के पाटन विकासखंड में स्थित तरीघाट जो है वह असल में खारून नदी के तट पर ही स्थित है, और इसीलिए यह चौथा स्टेटमेंट जो है वह भी होने वाला है सही। तो हमें क्या बताना था? हमें बताना था कौन सा कथन गलत है। अब गलत हमने देखा सिर्फ कथन तीन गलत है, तो ऑप्शन कोई ऐसा हो जो कहे सिर्फ कथन तीन गलत है, और ऐसा ऑप्शन है ऑप्शन सी, और इसीलिए ऑप्शन सी जो है वह आपके सातवें प्रश्न का सही उत्तर। अब हम आ जाते हैं अपने आठवें प्रश्न पे। आठवां प्रश्न है पांचवें सहकारी शक्कर कारखाने को छत्तीसगढ़ के किस जिले में प्रस्तावित किया गया? तो अगर मैं बात करूं छत्तीसगढ़ में स्थित सहकारी शक्कर कारखानों की, तो पहला है इस सूरजपुर जिले में, नाम है क्या? तो नाम है मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना। इसके बाद दूसरा है कबीरधाम जिले में, नाम है क्या? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल सहकारी शक्कर कारखाना। तीसरा भी इसी कबीरधाम जिले में, नाम है क्या? तो नाम है भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना। चौथा है इस बालोद जिले में, नाम है क्या? तो नाम है दंतेश्वरी मैया सहकारी शक्कर कारखाना। तो पहला हमने देखा सूरजपुर जिले के केरता ग्राम में, नाम है क्या? मां महामाया सहकारी शक्कर कारखाना। दूसरा है पंडरिया के नजदीक बिसेसरा ग्राम में सरदार वल्लभ भाई पटेल सहकारी शक्कर कारखाना। तीसरा भी इसी कबीरधाम जिले में भोरमदेव सहकारी शक्कर कारखाना रामहेपुर में। चौथा मैंने बताया है दंतेश्वरी मैया सहकारी शक्कर कारखाना बालोद जिले के करका भाठा में। पांचवा ध्यान रखना प्रस्तावित है कहां पर? तो बेमेतरा जिले के चंदनू ग्राम में। किस ग्राम में? तो चंदनू ग्राम में प्रस्तावित है पांचवा सहकारी शक्कर कारखाना छत्तीसगढ़। अब प्रश्न पे वापस आ जाएं तो हमने क्या देखा, कहां पर प्रस्तावित है? तो बेमेतरा जिले में। बेमेतरा ऑप्शन ए में दिया है, इसलिए ऑप्शन ए इस आठवें प्रश्न का सही उत्तर। अब हम आ जाते हैं नौवें प्रश्न पे। इसमें क्या करना है? तो सही मिलान करना है, जहां एक ओर जिले हैं वहां दूसरी ओर है पुरातात्विक स्थल। तो जिले हैं दुर्ग, राजनांदगांव, बालोद और कबीरधाम। पुरातात्विक स्थल है क्या? तो चितवा डोंगरी है, तरीघाट है, बोमटीला है और पचराही है। तो ध्यान रखना, सबसे पहले है यह कबीरधाम जिला। कबीरधाम जिला में एक पुरातात्विक स्थल, क्या नाम है? तो पचराही। इसके बाद राजनांदगांव जिला, जहां पर है बोमटीला। बालोद में हम देख चुके हैं क्या? चितवा डोंगरी। और दुर्ग जिले में हम देख चुके हैं क्या? तो तरी घाट। अब अगर मिलान करें तो दुर्ग से तरीघाट, राजनांदगांव से बोमटीला, बालोद से चितवा डोंगरी, कबीरधाम से पचराही। तो क्या पेयर बन गए? तो बन गए A two B three सी वन और डी फोर। और यही A two, B three, C one और डी फोर दिया है ऑप्शन बी में, और इसीलिए ऑप्शन बी जो है यह सही उत्तर होने वाला है इस नौवे प्रश्न का। तो यह हो गया हमारा नौवां प्रश्न। अंततः हम आ जाते हैं अपने दसवें प्रश्न पे। दसवां प्रश्न कहता है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला छत्तीसगढ़ के वृष्टि छाया क्षेत्र में पूर्ण व आंशिक रूप से शामिल है? जिले कौन कौन से हैं? तो राजनांदगांव, कबीरधाम, बालोद और बेमेतरा। तो ध्यान रखें, सबसे पहले आप समझिए पर्वतीय वर्षा का कॉन्सेप्ट। तो मान लेते हैं यह एक पर्वत है और यह जो आर्द्र पवनें हैं यह आकर पर्वत के जिस ढलान से टकराती है उसी ढलान को कहते हैं सम्मुख ढलान। कौन सी ढलान? तो सम्मुख। और दूसरी ढलान जो है वह कहलाती है विमुख ढलान। तो जैसे ही सम्मुख ढलानों पर यह आर्द्र पवनें टकराती हैं, यह पवनें ऊपर की ओर जाना चालू करती हैं। उसके बाद क्या होता है? तो होता है संघनन और फाइनली वर्षण। मतलब आसान भाषा में समझो तो जैसे पवन ऊपर गई, तापमान में कमी आई, बादल बने और वर्षा हो गई। कंसेप्ट इससे बहुत ज्यादा डिटेल्ड है, लेकिन वो इंडियन ज्योग्राफी के लिए अच्छा है, छत्तीसगढ़ के लिए उतना काम का नहीं। अब चूंकि वर्षा हो गई तो पवन कैसी हो गई? तो आर्द्र से शुष्क। तो जब पवन विमुख ढलानों पर उतरेगी तो कैसी रहेगी? तो शुष्क रहेगी। तो शुष्क रहेगी तो कभी वर्षा होगी क्या? नहीं। मतलब अगर पर्वत है और पवन आकर सम्मुख ढलान पर टकरा जाए तो सम्मुख ढलान की तरफ क्या होता है? तो वर्षा या वृष्टि। और विमुख ढलान पर क्या हुआ? तो वर्षा तो हुई नहीं, इसीलिए इसको कहते हैं वृष्टि छाया प्रदेश। मतलब सम्मुख ढलान पर वर्षा या वृष्टि हुई और विमुख ढलान पर क्या बन गया? वृष्टि छाया प्रदेश। अब देखिए, छत्तीसगढ़ के पश्चिमी भाग में मैकल पर्वतों का विस्तार है और इस मैकल पर्वत का विस्तार हमें राजनांदगांव जिले, कबीरधाम जिले से लेकर आगे बिलासपुर संभाग तक देखने को मिल जाता है। तो जैसे ही पवनें आके इस मैकल की सम्मुख ढलानों पर टकराती हैं तो मैकल के पश्चिमी ढलानों पे तो वर्षा होती है जो कि सम्मुख ढलान है, लेकिन मैकल का जो पूर्वी हिस्सा हो गया या ऐसा भाग जो मैकल के पूर्व में है वह बन जाता है क्या? तो विमुख क्षेत्र। तो यहां पर किसका फॉर्मेशन होता है? वृष्टि छाया प्रदेश का। अब इसमें आप देखिए कौन कौन सा क्षेत्र आ गया, तो इसमें आ गया कुछ हिस्सा राजनांदगांव जिले का, इसके अलावा कुछ हिस्सा कबीरधाम जिले का तथा बेमेतरा जिले का कुछ हिस्सा। तो क्या आ गया? आ गया राजनांदगांव जिले का हिस्सा, कबीरधाम जिले का हिस्सा और बेमेतरा जिले का हिस्सा। प्रश्न पर वापस आ जाएं तो हमने क्या देखा, राजनांदगांव, कबीरधाम और बेमेतरा में आंशिक या पूर्ण रूप से यह सारे जिले जो हैं किसमें शामिल हैं, तो वृष्टि छाया प्रदेश में शामिल है। मतलब सही ऑप्शन क्या होना चाहिए, तो ऐसा ऑप्शन जो कहे एक, दो और चार। अब देखिए ऑप्शन सी में दिया है एक, दो और चार, और इसीलिए ऑप्शन सी जो है यह आपके दसवें प्रश्न का सही उत्तर है। तो यह हो गए दस कुछ अच्छे और कॉन्सेप्चुअल प्रश्न छत्तीसगढ़ के दुर्ग संभाग से। आप सभी से मेरी मुलाकात होगी आने वाले वीडियोस में, जिसमें मैं आपके लिए लेके आने वाला हूं रायपुर संभाग से कुछ प्रश्नों को। तो मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप सभी से मुलाकात होगी मेरे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए thank you and take care.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए Competition Community के YouTube Channel को Subscribe कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।